Hello my dear students, welcome to Magnet Brains. I am your teacher Shilpi Tiwari और आज पढ़ेंगे general knowledge का new topic wild winds make storms. What do you mean by wild winds? Wild winds का मतलब होता है चिल्ड्रन हवाएं, लेकिन हवाएं बहुत तेज, और जब बहुत तेज हवाएं होती हैं चिल्ड्रन तो बना देती हैं स्टॉर्म्स, माने के तूफान। Okay, so children wild winds को हम हरिकेन के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? We also call wild winds children hurricane. Okay, always remember कि कोई आपसे पूछता है कि वाइल्ड विंड्स क्या होता है, so it is also known as hurricane. So children, जब बहुत तेज हवाएं होती हैं तो आपको कभी आसमान में डर सा लगने लगता है, कैसे हर जगह अंधेरा छा जाता है, पेड़ लगते हैं मानो कि गिर ही जाएंगे, सारा सामान, सारी छत इस तरह से आवाज़ करने लगती है, खूब सारी चीज़ें यहाँ वहाँ फेंकने लगती हैं। सो चिल्ड्रन, इसका मतलब ये होता है कि स्टॉर्म आ गया है, तूफान आ गया है। And that is why children it is here given wild winds make storms, माने के खूब तेज हवाएं, जंगली हवाएं, माने के खूब खतरनाक हवाएं क्या बना देती हैं? स्टॉर्म्स बना देती हैं। So children, in this chapter, we are going to learn about the storms, winds and monsoon. Yes children, क्योंकि monsoon माने कि रेनफॉल में सबसे बड़ा हाथ होता है विंड्स का। अब आप बोलोगे रेनफॉल में तो बारिश होती है, हवाओं का क्या काम? सो चिल्ड्रन यस, अगर हवाएं नहीं होंगी, अगर विंड नहीं होगा तो मान लो कि उस साल रेन्स भी नहीं होंगे। यस, किसी भी कंट्री में किसी भी जगह पे rainfall is completely dependent on winds children, and that is why आपने सुना होगा न्यूज़ में कि कहा जाता है कि वहाँ पे हवाओं का रुख बदल रहा है, वहाँ पे हवाओं का कुछ बहुत ज़ोर ज़ोर से कुछ धू-, भूचाल मच रहा है, मतलब now the time is coming that your monsoon is arriving. Okay, कैसे होता है, किस तरह से होता है, वो सब हम डिस्कस करेंगे अभी। लेकिन children we are going to learn about the monsoon first. Monsoon माने कि रेनी सीजन। ओके, जब खूब सारी बारिश होने लगती है, झमाझम झमाझम, और मन करता है खाने का पकौड़े भजिया, और हर जगह आपको सिर्फ दिखता है पानी पानी पानी, तो समझ जाना कि आपके शहर में हो चुका है monsoon. Okay, so children, that means rainfall. In the picture you can see how cars are on the road. आधी कारें तो पानी में समा चुकी हैं, इतना वाटर लॉग है चिल्ड्रन, क्योंकि प्रॉपर पानी का पैसेज नहीं है कि पानी निकल जाए, इसलिए वो सारा पानी रोड्स पे ही जमा होता रहता है।
फिर प्रॉब्लम होती है इन बेचारी गाड़ियों को कि वो कैसे क्रॉस करें, क्योंकि चिल्ड्रन आपको पता है कि ज़्यादा अगर पानी बढ़ गया तो दिक्कत होगी गाड़ियों को, इंजन हो जाएगा सीज। यस चिल्ड्रन, तो पानी के मज़े तो हम बहुत लेते हैं, लेकिन हमने पानी के जाने का कोई प्रबंध ही नहीं किया है। So many problems in different different parts of the cities children, जहाँ पे सुनते हैं कि पानी भर गया, पानी नहीं निकल पा रहा है, पानी जमा है। सो चिल्ड्रन, मानसून तो आता ही है, खुशखबरी भी लाता है, लेकिन साथ में लाता है वाटर लॉगिंग की समस्या। ओके चिल्ड्रन, सो बात करते हैं अपने टॉपिक की, टॉपिक से नहीं बढ़ते कहीं और। सो चिल्ड्रन, मानसून, जैसे कि मैंने कहा कि मानसून को लाने में भी विंड्स बहुत बहुत काम करता है। कैसे करता है? You can see here, heavy rain falls in India for about 4 months. So children, yes, हमारी कंट्री में there are different different types of seasons, आपको तो पता ही होंगे, summer season, rainy season, winter season, and then there are spring, there is autumn. बहुत सारे सीजन्स होते हैं हमारी कंट्री में चिल्ड्रन। लेकिन चिल्ड्रन, जो हमारी कंट्री में रेनी सीजन होता है that is for 4 months. Can you see here, it is for 4 months starting from June, July, August and September. September खत्म होते होते तक मानसून हमें अलविदा कह देता है। सो चिल्ड्रन, बेसिकली हमारी कंट्री में जो मानसून आता है that is for 4 months. Okay, it is called the monsoon. और तब सुना होगा, अरे सावन आ गया, मानसून आ गया, रेनी सीजन आ गया, and everyone gets so happy, specially the farmers of our country, क्योंकि चिल्ड्रन हमारी कंट्री के जो फार्मर्स हैं वो रेनी सीजन पे डिपेंडेंट रहते हैं। उन्होंने क्रॉप्स लगाई होती है और वो सोचते हैं कि पानी बरसेगा तो उनके क्रॉप्स को क्या मिलेगा, पानी मिलेगा और वो अच्छे से ग्रो करेंगे। ओके चिल्ड्रन, तो रेन सीजन जब आता है तो सबके मुंह में खुशियाँ लाता है। The rain is needed. Yes, we need rain, children. कभी भी ये नहीं सोचना कि अगर बरसात नहीं हुई तो क्या हुआ, कोई बात नहीं। नो चिल्ड्रन, जिस साल बरसात नहीं होती है उस साल बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। हमने तो पढ़ा ही है कि हमारे पूरे वर्ल्ड में, माने कि प्लैनेट अर्थ में बहुत कम होता है पानी विच इज़ एक्चुअली यूजेबल, जिसे हम यूज़ कर सकते हैं। बाकी जो पानी होता है चिल्ड्रन वो होता है सलाइन वाटर, माने कि सॉल्टी वाटर, जिसका कोई काम नहीं होता। तो एंड चिल्ड्रन, सबसे ज़्यादा जो हम पानी के लिए डिपेंडेंट होते हैं वो होते हैं रेनफॉल पर। अब अगर सोचो कि किसी साल अगर बारिश नहीं हुई तो सारी चीज़ों का बंटाधार हो जाएगा, क्रॉप्स नहीं ग्रो करेंगे, आपको पानी पीने के लिए अच्छा पानी नहीं मिलेगा, आपके लेक्स, पॉन्ड्स, रिवर सब सूख जाएंगे। तो आप सोचो चिल्ड्रन कैसे आप आराम से रह पाएंगे। Okay, and that is why it is written here, the rain is needed.
It helps crops grow, it provides water. Okay, so children, आप खुद ही सोचिए कि आपको अगर दुनिया में रहना है, if you want to stay healthy, आपको क्या चाहिए? You need food to eat. So children, अगर रेनी सीजन ही नहीं होगा तो how will our farmers grow crops? क्योंकि हमारे फार्मर्स तो रेनफॉल पर डिपेंडेंट रहते हैं। तो चिल्ड्रन, इसलिए हमेशा हमें यही मनाना है कि हर साल बहुत अच्छे से मानसून आए, खूब अच्छे से बरसात हो, ताकि हमारे देश की, हमारे वर्ल्ड की रिवर, लेक सब भरे रहे और हमारे क्रॉप्स को भरपूर पानी मिले। ओके चिल्ड्रन, तो क्या बात थी कि मानसून जो हमारी कंट्री में होता है that is for 4 months and we need water because water is needed, water is needed to grow crops. Okay children, then next है winds cause the monsoon. So as I already told you children, monsoon आने का सबसे बड़ा हाथ किसका होता है? Winds का, हवाओं का। Winds ही हैं जो monsoon को लाते हैं children. Wet winds blow off the ocean. कैसे होता है अब आप सुनिए। ओशन क्या होता है चिल्ड्रन? जैसे कि आपने इंडियन ओशन सुना होगा, पैसिफिक ओशन सुना होगा, ठीक है। तो चिल्ड्रन जो ये सागर होते हैं ये क्या करते हैं, इनके ऊपर से चिल्ड्रन वेट विंड्स ब्लो करती है, माने कि उठती है। वेट विंड्स मतलब ह्यूमिड से भरी हुई हवाएं ऊपर उठती है। They hit hot air from the mountains. और चिल्ड्रन जो पहाड़ों पे, ऊंचे ऊंचे पहाड़ों पे जो ये हॉट एयर चल रही है, तो चिल्ड्रन जो ओशन में से वेट विंड निकली है, मान लो this is your ocean children, okay, this is your Indian Ocean. एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, this is your Indian Ocean children, और इसके अंदर से वेट विंड निकल रही, ब्लो ऑफ कर रही है, मतलब निकल रही है। अब चिल्ड्रन जब ये वेट विंड जो है ये वाली हॉट एयर से हिट करती है, मतलब टकराती है, when they hit hot air from the mountains this forms storms. और चिल्ड्रन जब ये हवाएं यहाँ से वेट हवा निकल रही है, कहाँ से? ओशन से, और यहाँ से हॉट एयर निकल रही है, कहाँ से? माउंटेन से। जब ये हॉट एयर और ये वेट एयर दोनों एक दूसरे को हिट करते हैं चिल्ड्रन, तो बनता है स्टॉर्म्स, माने के तूफान। ओके चिल्ड्रन, तो तूफान कैसे आता है अब आपको समझ में आया कि जब समुद्र में से, सागर में से वेट एयर जो होती है वो ब्लो ऑफ करती है और माउंटेन्स में जो हॉट एयर उड़ रही है, दोनों जब एक दूसरे को हिट करते हैं चिल्ड्रन, तो बनता है तूफान, बनता है storms. And that is why the chapter is wild winds make storms. Okay, Now what is there? In India, 8 of every 10 drops of rain fall during the monsoon. So children, हमारी कंट्री इंडिया में जो 10 ड्रॉप्स होते हैं रेन के वो फॉल करते हैं, उसमें से आठ, 8 every 10 drops of rain fall during the monsoon. ठीक है, 10 ड्रॉप्स में से 8 जो होते हैं चिल्ड्रन वो रेन क्या होती है, फॉल होती है हमारी कंट्री इंडिया में। तो ध्यान रखना, टेन, 10 ड्रॉप्स में से 8 ड्रॉप्स जो होता है वो रेन फॉल हो जाती है हमारी कंट्री इंडिया में children. Okay, now a storm forms over warm wet water in the ocean. अब चिल्ड्रन जो स्टॉर्म है, a storm forms over warm water in the ocean. जो स्टॉर्म बना चिल्ड्रन वो क्या करता है, वो फिर वार्म वाटर में ओशन के ऊपर पे जाके चलने लगता है। स्टॉर्म माने कि कैसा, आप देख सकते हो कैसा आया है, चक्रवात। इसका हिंदी क्या होता है, चक्रवात होता है स्टॉर्म का। अब आपने स्टॉर्म तो बना दिया, वाइल्ड विंड्स ने स्टॉर्म बना दिया। अब जो स्टॉर्म होता है चिल्ड्रन वो ओशन पे क्या करता है, उसके ऊपर पे आने लगता है, उड़ने लगता है। It is bigger than many countries. And children ये इतना बड़ा तूफान होता है, इतना बड़ा स्टॉर्म होता है कि किसी कंट्री के साइज से बड़ा होता है। It is bigger than any countries. It looks like a pinwheel. It looks like a pinwheel, children, like this. It looks like a pinwheel. जब स्टॉर्म आता है, so it looks like this, children, in the water. अब आपने स्टॉर्म तो प्रोड्यूस कर दिया, वाइल्ड विंड्स ने स्टॉर्म प्रोड्यूस किया, and that storm is on the ocean, children, and it looks like a pinwheel. और वो ऐसा ऐसा घूम रहा है और इतने बड़े साइज का है कि किसी कंट्री के साइज को मात दे दे। Okay, it is called a tropical cyclone. और जब इस तरह का पिन व्हील बन जाता है children, then it forms tropical cyclone. Okay, this is tropical cyclone. When the storm takes the shape of pinwheel, that means it is tropical cyclone. It is a dangerous storm. और चिल्ड्रन ये बहुत ही खतरनाक तूफान होता है ट्रॉपिकल साइक्लोन। अगर आप सुन रहे हो कि ट्रॉपिकल साइक्लोन आ रहा है किसी कंट्री में, that means it is very very dangerous storm children. Okay, तो आप समझे कि कैसे स्टॉर्म्स बन रहे हैं। आपके जो ओशन के ऊपर वेट एयर है वो उड़ रही है और माउंटेन्स के ऊपर जो हॉट एयर है उन दोनों जब टकराते हैं तो क्या बनता है चिल्ड्रन, स्टॉर्म्स बनते हैं। और जब ये स्टॉर्म्स चिल्ड्रन ओशन के ऊपर आके खूब खतरनाक तरीके से उड़ने लगते हैं, घूमने लगते हैं, then they take the shape of pinwheel.
And then it becomes tropical cyclone. And yes children, tropical cyclone is very very dangerous. ये तबाही मचा सकती है किसी भी कंट्री में, इधर उधर सारी चीज़ें कर सकती हैं, कुछ भी कर सकती हैं, बहुत सारा ह्यूमन लॉस हो सकता है, प्रॉपर्टी लॉस हो सकता है, आपको पता भी नहीं चलेगा कि विद इन 10 सेकेंड्स में ट्रॉपिकल साइक्लोन कितना कुछ लॉस कर सकता है। Okay, so this is the shape like a pinwheel children, and it is taking the form of tropical cyclone. Okay, then what is there? The center of a cyclone is called the eye. So children, pinwheel का जो center होता है उसको हम कहते हैं eye. The center of the cyclone is called eye children. ठीक है, तो आपको समझ में आया कि कोई भी cyclone का जो center होता है that is known as eye. The eye is calm and clear children. तो जो बीच का जो पार्ट होता है साइक्लोन का चिल्ड्रन बहुत शांत होता है और क्लियर होता है। It is calm and clear. The area outside the eye is the eye wall. और चिल्ड्रन ये जो आई के बाहर के जो एरिया है इसको कहते हैं आई वॉल। क्या कहते हैं? Eye wall. सेंटर जो है साइक्लोन का उसको तो हम समझते हैं क्या कहते हैं, आई कहते हैं, लेकिन जो आई के बाहर का जो एरिया है that is wall is known as eye wall. The eye wall and arms are stormy. And children, ये जो बाहर के एरियाज होते हैं आई वॉल, चिल्ड्रन ये बहुत ज़्यादा खतरनाक होते हैं, बहुत आतंक फैलाने वाले स्टॉर्म्स होते हैं। अंदर तो बहुत शांति है, अंदर इट इज काम, बट जैसे जैसे ये आई वॉल बढ़ता है, अपने आर्म्स फैलाता है, चिल्ड्रन ये सबसे बहुत ज़्यादा डेंजरस होते हैं, ये तबाही मचा देते हैं। ओके, तो अंडरस्टूड अबाउट स्टॉर्म्स, कैसे ये तूफान बनते हैं। Wild winds make storms. पहले तो चिल्ड्रन विंड्स मॉनसून लाने में मदद करता है, दूसरा चिल्ड्रन अगर बहुत ज़्यादा विंड्स आ गए तो ये ले आते हैं तूफान। और तूफान भी कौन सा वाला? ट्रॉपिकल साइक्लोन, जो वैसे ही बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है। Okay, so understood the chapter wild winds make storms and important important points भी आप समझ गए कि आई क्या होता है, आई वॉल क्या होता है, पिन व्हील क्या होता है। ये सारे टर्म्स साइक्लोन से रिलेटेड हैं children. You will need to understand that क्या होता है। आई सेंटर होता है साइक्लोन का, काम होता है। Outside the eye is known as eye wall and it is yes stormy. और जो शेप होता है चिल्ड्रन साइक्लोन का वो कैसा होता है? पिन व्हील होता है। And the example is in front of you. Okay children, start the exercise of this chapter together.
Okay, so fill in the blanks. सबसे पहले क्या है, फिल इन द ब्लैंक्स है जिसमें आपको स्टेटमेंट्स दिए रहेंगे, साथ में दिया रहेगा ब्लैंक और नीचे दिया रहेगा हेल्प बॉक्स। आपको हेल्प बॉक्स के अंदर से राइट ऑप्शन को चूज करना है और ब्लैंक्स में फिट करना है। Okay, so the first question is, heavy rainfall in India for 4 months is called. So children, जैसे कि we know that in our country there are 4 main seasons, है ना? कौन-कौन से? Summer season, rainy season, winter season, spring season, ठीक है? So children, जिसमें से जो rainy season होता है वो क्या होता है? वो होता है 4 मंथ्स का। Okay, starting from the June and it ends by the September. तो ये 4 महीने का जो हैवी रेनफॉल पीरियड होता है हमारी कंट्री इंडिया में, उसको हम क्या कहते हैं? उसका एक स्पेसिफिक नाम है चिल्ड्रन। जब ये रेनफॉल शुरू होती है तब हम कहते हैं ओ फाइनली ये आ गया। क्या आ गया? So the options are tropical cyclone, monsoon, storm, wind और eyewall. So children, the right answer is monsoon. सुना होगा ना, मॉनसून आ गया, फाइनली मॉनसून हैज अराइव्ड, अब राहत मिलेगी गर्मी से। सो चिल्ड्रन, जो बरसात होती है जो हमारी कंट्री में होती है 4 मंथ्स की, उस पीरियड को, उस स्पैन को हम कहते हैं monsoon. So heavy rainfall in India for 4 months is called monsoon. तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे? We will write down monsoon. Okay, ठीक है, तो यहाँ मैंने कट कर दिया, मॉनसून हमने यहाँ पे फिट कर दिया। Okay, moving to the next question. Dash cause the rains. So children, क्या कारण होता है कि बरसात होती है? So in the chapter children we learned कि अगर आपको बारिश चाहिए तो चाहिए अच्छी खासी क्या, अच्छी खासी हवाएं, क्योंकि children winds cause the rain and that is why I will write down here winds. Okay, all right, तो मैं यहाँ पर काटती हूँ wind. All right, next question. When winds hit lot of air from the mountains, it forms. So children, हमने चैप्टर में पढ़ा था कि जो ओशन के ऊपर जो वेट विंड्स होती हैं, जब वो माउंटेन्स की हॉट एयर को हिट करती हैं तो क्या बनता है? Do you remember? So children, in the question also it is asked, when winds hit lot of air from the mountains, it forms. क्या बनता है जब ये जंगली हवाएं ओशन के ऊपर की जो ये वेट हवाएं होती हैं और माउंटेन्स के ऊपर जो ये गर्म हवाएं होती हैं एक दूसरे से टकराती हैं तो बनता है चिल्ड्रन तूफान, माने के storm. Okay, so here storm will get cut और यहाँ पे हम लिखेंगे storm. <coughs> Clear everyone? So when winds hit lot of air from the mountains, it forms storm. Now next question. A storm forms over warm water in the ocean is called. अब स्टॉर्म आ गया, अपने को स्टॉर्म समझ में आ गया, लेकिन चिल्ड्रन जब ये तूफान ओशन के ऊपर से एकदम गर्म हवाएं बन के घूमने लगता है तब क्या आता है? सो चिल्ड्रन विंड्स बनाते हैं स्टॉर्म और स्टॉर्म्स बनाते हैं cyclone. Okay, so I will write down tropical cyclone here, क्योंकि जब आपके स्टॉर्म ओशन के ऊपर से गुजरने लगते हैं चिल्ड्रन बहुत तेज तो बनता है tropical cyclone which is very very dangerous. तो एक चीज ध्यान रखना है चिल्ड्रन, जब विंड्स हो जाती हैं वाइल्ड तो बनाती हैं स्टॉर्म और चिल्ड्रन स्टॉर्म्स के बाद बनता है साइक्लोन। तो ये पूरा साइकिल होता है और जो ये साइक्लोन होता है children it is very very dangerous. All right, understood? तो यहाँ पे क्या आएगा? ट्रॉपिकल साइक्लोन। तो हम यहाँ पे ट्रॉपिकल साइक्लोन को कर देंगे cross. Okay, moving to the next question. Next question है the area outside the eye is the the area outside the eye, किसका आई? हमारी आंखें? नो no, आपको अगर ध्यान है तो अपना जो पिन व्हील होता है चिल्ड्रन वो होता है सेंटर पार्ट क्या? आई। रिमेंबर? तो eye of this pin wheel children क्या था आपका? जो स्टोम के बीच का जो पोर्शन होता है वो होता है eye. So children area outside the eye, centre तो पता है आंख होती है, आई है, लेकिन जो एरिया आउटसाइड द आई होता है उसको क्या कहते थे? Yes my dear students, it is eye wall. क्या होता है? It is eye wall. Clear? So ये रहा आपका आई वॉल और हमने वो लिख दिया। सो, जो सेंटर पार्ट होता है which is very calm and peace उसको कहते हैं आई, लेकिन जो आई का बाहर का जो एरिया होता है वो कहलाता है eye wall. Clear everyone? All right my lovely students. Okay, now match the following. तो फिल इन द ब्लैंक्स के बाद अब हम करेंगे match the following. Now children इस तरफ तीन नाम दिए हैं, इस तरफ तीन नाम दिए हैं, सभी कुछ हवाओं से ही रिलेटेड है। लेकिन चिल्ड्रन आप कभी अपनी बालकनी में बैठे हो और आपको लगता है ना कि मम्मा आज बाहर कितनी अच्छी हवा चल रही है, और कभी-कभी तो इतनी ज़्यादा हवा होती कि आपको मम्मा बोलती है खिड़कियां बंद करो और घर के अंदर बैठो।
और चिल्ड्रन कभी-कभी तो ऐसा लगता है कि आप डर जाते हो। सो चिल्ड्रन अलग-अलग फ्रीक्वेंसी की विंड्स होती हैं और इसलिए चिल्ड्रन उनके नाम भी अलग-अलग होते हैं उनके रेट ऑफ मूवमेंट के अकॉर्डिंग। ठीक है, तो पहला है अपने पास मूविंग एयर। तो जो चिल्ड्रन मूव कर रही है एयर, जो अच्छी खासी चल रही है, माने कि बह रही है, उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम ब्रीज कहते हैं, उसको हम स्टॉर्म कहते हैं या उसको हम विंड कहते हैं। So children, moving air is simply known as wind. ठीक है, हवा चल रही है, मतलब जब पेड़ की अच्छी हवा चल रही है, पत्ते हिल रहे हैं, आपके जो बाहर कपड़े सूख रहे हैं वो अच्छे खासे हिल रहे हैं, माने कि it is moving air and moving air is known as wind. Second है children, slowly blowing wind. Slowly blowing wind मतलब सीधी साधी शांत हवा चल रही है, मतलब मौसम बहुत सुहाना है, तेज हवा भी नहीं है, ना ही बहुत ज़्यादा स्लो है, मतलब धीरे धीरे बह रही है, slowly blowing wind and you are just loving the wind. उस समय कहते हैं कि मौसम बहुत अच्छा हो रहा है, हल्की हल्की हवा चल रही है और मौसम बहुत ही सुहाना है, चलो कहीं घूमने को चलते हैं। सो चिल्ड्रन, उस टिपिकल विंड का नाम होता है breeze. Okay, it is breezing. Breezing मतलब बहुत अच्छी और शांत से भरी हवा बाहर चल रही है, जिससे किसी का कोई नुकसान नहीं हो रहा है। इनफैक्ट इन्वायरमेंट बहुत ही प्लेजेंट हो चुका है, बहुत ही अच्छा हो चुका है और घूमने जाने वाला मौसम है, ना ही गर्मी है ना ही सर्दी है, बिल्कुल सही और बैलेंस्ड मौसम है। ओके, सो चिल्ड्रन, जब भी घर के बाहर स्लोली ब्लोइंग विंड चले, आपको कहना है breeze. Alright, now fast blowing wind. अब खतरनाक तरीके से चिल्ड्रन हवा चल रही है, फास्ट, इतनी के पेड़ गिर गए, इलेक्ट्रिसिटी के पोल गिर गए, छत के पल्ले निकल गए और इतनी तेज हवा चल रही है कि आप खुद को नहीं संभाल पा रहे हो और आपको बहुत डर लग रहा है। So children, fast blowing wind is known as storm. तूफान आ गया, आंधी तूफान आ गई है। So children, that is nothing but fast blowing wind. So understood क्या है ये स्पेसिफिक स्पेसिफिक नाम है इन हवाओं के। Moving air is known as wind, slowly blowing air is known as breeze and the fast blowing air is known as storm. Clear everyone? तो आपको आज से इन हवाओं के उनके मूवमेंट के हिसाब से उनको नाम देना है, ना कि ये कहना है हवा चल रही है। अरे हवाएं तो चलती हैं, लेकिन हवा धीरे भी चलती है और तेज भी चलती है और होते हैं उनके स्पेसिफिक नाम। तो चिल्ड्रन, ये थी हमारी एक्सरसाइज।
Wild winds make storms. Okay, अब एक इन्फॉर्मेशन कि अगर आपको Magnet Brains के वीडियोस देखने होते हैं, जाना है गूगल क्रोम पे, लिखना है www.magnetbrains.com। उसके बाद ये साइट खुलेगी जिस पे लिखा रहेगा India's number 100% free online education platform. नीचे दिए रहेंगी children classes. Now for example you are in class 2, click class 2, आपके सब्जेक्ट टीचर्स आपके सामने होंगे। अब आपको अगर जीके पढ़ना है, क्लिक जीके वॉच नाउ, आपके सारे चैप्टर वाइज वीडियोस जीके के आपके सामने होंगे। अब आपको कोई पर्टिकुलर वीडियो देखना है, play the button and the video will start. So ये था आपका टॉपिक। नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे न्यू टॉपिक से शुरुआत। तब तक के लिए Magnet Brains को लाइक फॉलो सब्सक्राइब करना नहीं भूलना, क्योंकि Magnet Brains देता है kindergarten to grade twelfth free videos and free education. Thank you.